नमस्ते सदावत्सले मातृभूमि। हम लोग चर्चा करने जा रहे हैं वाराणसी court की। वाराणसी court में हम सब ने पूरा प्रकरण अपने को मालूम ही है कि कैसे ऑनरेबल सुप्रीम court से होते हुए प्लेसेस ऑफ वर्शिप एक्ट का मामला फंसा, सूट मेंटेनेबिलिटी का मामला फंसा, लोअर court से डिस्ट्रिक्ट court में ट्रांसफ़र हुआ। ऑनरेबल सीनियर जज ने वहाँ सर्वे जो करवाया, सर्वे के बाद जो सबसे पहला सवाल था वो था कि मेंटेनेबल है कि नहीं है, तो ऑर्डर सेवन रूल इलेवन में उसको मेंटेनेबल बताया गया। फिर एक ऑर्डर ट्वेंटी सिक्स की, ऑर्डर ट्वेंटी सिक्स रूल टेन ए की एप्लीकेशन लगी और उस एप्लीकेशन में ये कहा गया कि भाई इस पर एक कमीशन अपॉइंट किया जाए, इस पर सर्वे करवाया जाए, तो ASI Survey हो। ASI Survey को लेकर लंबी चौड़ी बहस हुई और जो दूसरा पक्ष है जिसके कब्जा है वो लगातार एक ही बात कहता है, प्लेसेस ऑफ वर्शिप एक्ट नाइनटीन नाइंटी वन। अब दूसरा पहला पक्ष है जो पिटिशनर हैं उनका कहना है कि भाई प्लेसेस ऑफ वर्शिप एक्ट नाइनटीन नाइंटी वन केवल रोकने के लिए किया गया है और प्लेसेस ऑफ वर्शिप एक्ट नाइनटीन नाइंटी नाइन, नाइनटीन नाइंटी वन ये कहता है कि उसका नेचर चेंज नहीं होना चाहिए, जो प्लेस है उसमें कोई छेड़छाड़ नहीं होनी चाहिए, उसमें किसी प्रकार का परिवर्तन नहीं होना चाहिए। अब परिवर्तन नहीं होना चाहिए बात ठीक है। दूसरा पक्ष का ये भी कहना है कि ये हिंदू समाज को जो चीज़ें हकपूर्वक वापस मिलनी चाहिए पाकिस्तान निर्माण के बाद, वो चीज़ें वापस न की जाएं, इसके लिए उस समय उन्नीस सौ इक्यानवे में कानून बनाकर रखा गया था, लेकिन अयोध्या उसका अपवाद रखा गया था। कहना यह भी है कि places of worship act supreme court ने वेरीफाई कर दिया था। हालांकि सॉलिसिटर जनरल तुषार मेहता ने लगातार court में सुनवाई करते समय प्लेसेस ऑफ वर्शिप एक्ट के मामले में कहा है कि अयोध्या वर्डिक्ट ने प्लेसेस ऑफ वर्शिप एक्ट को कहीं से रोका नहीं है और उसकी वैलिडिटी तय नहीं की है। वो ओबिटर डिक्टा का पार्ट है, यानी कि उसमें कमेंट्री का पार्ट ज़रूर हो सकता है। क्यों? क्योंकि प्लेसेस ऑफ वर्शिप एक्ट उस समय भी क्लेम हुआ था और प्लेसेस ऑफ वर्शिप एक्ट खुद में अयोध्या की जो कानून बना था उससे बाहर रखा गया था, अयोध्या उससे बाहर रखी गई थी। तो अयोध्या का जजमेंट चूँकि एक्सेप्शन था अयोध्या, इसलिए ये तो जाहिर सी बात है कि अयोध्या के जजमेंट में उसका कोड होना स्वाभाविक है और ये बताना स्वाभाविक है कि अयोध्या नगरी जो है वो उससे बाहर है। अयोध्या का जो मंदिर है वो प्लेसेस ऑफ वर्शिप एक्ट के दायरे से बाहर है। अब अगर Ayodhya places of worship act के दायरे से बाहर हो सकता है तो बाकी क्यों नहीं? सवाल यहाँ पर यह भी पैदा होता है कि क्या दो मंदिरों के बीच में डिस्क्रिमिनेशन हो सकता है? क्या बाकी प्लेसेस जो प्लेसेस ऑफ वर्शिप हैं उनमें डिस्टिंक्शन हो सकता है? अगर आप अयोध्या में ऐसा कर सकते हैं तो क्या आपको मथुरा में भगवान श्री कृष्ण से द्वेष है? आप अगर मथुरा में कर सकते हैं या अयोध्या में कर सकते हैं तो आपको बाबा विश्वनाथ में कुछ द्वेष है? ऐसे बहुत सारे प्रश्न कि भाई क्या कारण है कि आप distinction in God worship places कर, कर रहे हैं। तो ये भी एक नई बात छेड़ेगी। हालांकि सुप्रीम court होते हुए मामला अदालत तक, नीचे अदालत में पहुंचा। ASI Survey की बात आई कि भाई कैसे पता किया जाए कि ये जो शिवलिंग भगवान का अंदर मिला है वो हकीकत में शिवलिंग है या जो लोग कह रहे हैं कि फव्वारा है वो फव्वारा है। तो शिवलिंग और फव्वारे का पता कैसे लगाया जाए? आकृति जिसको वो फव्वारा कह रहे हैं उसकी वीडियोग्राफी हुई है, उसकी फोटोग्राफी हुई है, उस पर रिपोर्टें दाखिल की गई हैं, उन सबसे देखने में पिक्चर्स में तो वो शिवलिंग ही लग रहा है, हकीकत में वो शिवलिंग है या फव्वारा है ये पता कैसे लगेगा, कौन बताएगा? क्योंकि दोनों पक्ष अपने अपने हिसाब से कह रहे हैं। तो सीधी सी बात है कि उस पर एक साइंटिफिक इन्वेस्टिगेशन होना चाहिए, उस साइंटिफिक इन्वेस्टिगेशन के माध्यम से उसमें क्लैरिफिकेशन आना चाहिए कि आखिर वाकई में क्या है। हाँ, ये अलग बात है कि वो देना है कि नहीं देना है, वो लेना है कि नहीं लेना है, वो उनको देना इनको देना, ऐसा देना वैसा देना, क्या करना क्या नहीं करना, ये बात की बात है। लेकिन आज की तारीख में सवाल तो वहाँ का वहीं आता है कि हकीकत में क्या वो शिवलिंग है या फिर वो फव्वारा है। तो ऑनरेबल कोर्ट ने एएसआई, चूंकि एएसआई एक ऑथेंटिकेटेड बॉडी है हमारे देश में और एएसआई उस पर अपनी रिपोर्टिंग भी करती है, तो इसलिए एएसआई को अधिकार दे दिए कि एएसआई उस पर सर्वे करे, एएसआई उस पर साइंटिफिक रिसर्च करे, एएसआई साइंटिफिक रिसर्च करके उसमें पता लगाए कि वाकई में क्या है वो। अब एएसआई उस पर रिसर्च करके लगाए, इसके लिए एएसआई को पावर दे दी गई। एएसआई लगातार उस पर का ना नू का नुकुर कर रही थी। फिर उसके बाद वो मामला हाई कोर्ट में चैलेंज हुआ। हाई कोर्ट में चैलेंज होने के बाद हाई कोर्ट ने वो आ, उस पर सरकार से पूछ लिया। हाई कोर्ट ने भी ASI Survey के लिए ऑथेंटिकेशन दे दिया। अब ASI Survey ऑथेंटिकेटेड हो गया, यानी कि अब एएसआई उस पर अपनी रिपोर्ट लगाएगी, जिस वो सर्वे करेगी और सर्वे करके अपनी रिपोर्ट अदालत में जमा करेगी और उसमें बताएगी कि वाकई में ये विश्वेश्वरैया भगवान शिव हैं या फिर ये फव्वारा है, और क्या ये मुस्लिम समाज इस पर भारतीयों को, भारत के जो मूल मूल निवासी हैं या जो भारत के मूल प्रवृत्ति के लोग हैं, उनके लिए क्या वो इस प्रकार की बात कर रहे हैं जो सम्माननीय नहीं है, जो तमाम तरह के अटकलें लगाती है। तो अब बहुत सारे प्रश्न इसमें खुलकर सामने, उन प्रश्नों को जवाब देने के लिए एक बात और समाज, एक बात और हिंदुओं ने रखी। उन्होंने कहा भाई इसकी Carbon dating करवा दी जाए और Carbon dating से ये पता करवाया जाए। ये ऑर्डर 26 रूल 10A में ही एप्लीकेशन लगाई गई थी और ये कहा गया था कि ये पता लगाया जाए कि वाकई में पोजीशन क्या है। तो Carbon dating जब पता लग जाएगी तो जो मस्जिद जब बनी या मस्जिद पर जब कब्जा हुआ तो वो 400 साल 300 साल पुरानी बात है, 300-400 साल पहले का ये है या बाद में बनाया गया। अगर ये 400 वर्ष से पुराना है तो फिर जाहिर सी बात है कि ये फव्वारा तो हो नहीं सकता, और फव्वारा उस समय चलता भी नहीं था। फव्वारा तो अभी आधुनिक समय में अंग्रेजों के आने के बाद ही चलाया गया होगा। तो अंग्रेजों के आने के बाद मतलब सौ, सवा सौ, डेढ़ सौ साल पुराना जब बिजली आई होगी या जो फव्वारा लगाया गया हो। तो जब ये फव्वारा लगाया गया तो फिर ये बात यहाँ पर ये पैदा होती है कि इनमें वो सिचुएशन कैसे डील करी जाए कि वाकई में ये कितना पुराना है। तो लोगों को समझ में आया कि भाई एप्लीकेशन लगा दी जाए और उस एप्लीकेशन में ये क्लेम कर दिया जाए कि वाकई में इसमें इसमें Carbon dating करवा दी जाए। अब समझ में आता है कि Carbon dating क्या है। ऑनरेबल court ने Carbon dating के लिए मना कर दिया, ऑर्डर कर दिया कि इस पर Carbon dating नहीं करवाई जा सकती, बायोलॉजिकल डेटिंग नहीं करवाई जा सकती। तो Carbon dating मतलब जब आपको एएसआई स्वीकार था, जब ASI Survey के ऑर्डर हो गए हैं, नीचे वाले court के अलावा हाई court ने उस पर ऑर्डर कर दिए हैं, तो फिर ऐसी सिचुएशन में कैसे सिद्ध हो, ऐसी सिचुएशन में कैसे पता लगे कि वाकई में क्या है। इसके लिए ऑनरेबल court के सामने आ, सवाल खड़ा हो गया। तो ये कैसे पता लगे, ये सवाल हैं बहुत सारे। ASI Survey के होने के बावजूद Carbon dating के लिए मना कर दिया। आर्गूमेंट दोनों तरफ से आए थे। पहला तो हिंदू समाज के जो पांच महिलाएं थीं जिन्होंने एप्लीकेशन लगाई थी, उनमें से एक ने कह दिया भाई भगवान के ऊपर हम किसी प्रकार का कोई आरा, कोई करछी, कोई रेगमाल नहीं चलाना चाहते। बात तो ये भी है कि जब हम उनमें प्राण मानते हैं तो उनकी डेटिंग करने के लिए आपको उनको खरोचना पड़ेगा और खरोच कर जो सामान्य जो जो आप उसमें से रेशा निकालेंगे उसकी Carbon dating होती है। तो ये विरोध हो गया था। मैंने पहले भी कहा था कि Carbon dating के लिए बहुत सारे प्रश्न खड़े हो गए हैं और Carbon dating आपस में हिंदू समाज ही आपस में लड़ रहा है, क्योंकि एक समाज कहता है सत्य सामने आना चाहिए और उसी समाज के दूसरे लोग ये कहते हैं कि नहीं भगवान पर कोई आ, कोई अत्याचार नहीं होना चाहिए, भगवान शिव वहां पर विराजमान हैं और भगवान के ऊपर किसी प्रकार का कोई कटीला चीज़ या हाथी या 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 वो नहीं चलने चाहिए। अब सवाल court में बहुत सारे थे। ऑनरेबल court ने रिजेक्ट करते समय ये बात कही है। उन्होंने कहा पहली बात तो ये है कि अगर हम इस पर Carbon dating अलाउ कर देते हैं तो फिर समाज के एक बहुत बड़े वर्ग को ठेस लगेगा, सांप्रदायिक भावनाएं उनकी खराब होंगी, रिलीजियस जो उनके थॉट्स हैं वो उनके खराब हो जाएंगे। और दूसरी तरफ उन्होंने ये भी कहा कि भाई विरोध भी हो रहा था और हम नहीं चाहते कि इनमें किसी प्रकार का कोई हस्तक्षेप हो। साथ में court ने हालांकि रीजन तो ये दिए हैं court ने कि भाई हम नहीं चाहते, और साथ में उन्होंने कहा कि प्लेसेस ऑफ वर्शिप एक्ट में ये बात दे रखी है कि किसी के कैरेक्टर को चेंज करने का अधिकार नहीं है, यानी कि वो जो शिवलिंग है उस शिवलिंग में किसी प्रकार के छेड़छाड़ करने का कोई अधिकार किसी पक्ष को नहीं है, ऐसा प्लेसेस ऑफ वर्शिप एक्ट कहता है। तो प्लेसेस ऑफ वर्शिप एक्ट को ध्यान में देते हुए हम इस पर ASI Survey नहीं अनाउंस कर सकते। बात उनकी बिल्कुल ठीक है, उन्होंने जो ग्राउंड दिए। दूसरा, एक साइंटिफिक लोगों ने भी ये कहा कि भाई Carbon dating को समझना पड़ेगा कि आखिर Carbon dating है क्या। Carbon dating फॉसिल्स की होती है। फॉसिल्स का मतलब है जो डिग्रेड होता है, और जो डिग्रेड होता है उसको Carbon dating में ले आते हैं। जैसे Carbon dating जो सी फोर्टीन है, Carbon फोर्टीन है, उसकी खास बात यह है कि वो 5730 या कुछ लोग पाँच हज़ार सात सौ सड़सठ ऐसा, पाँच हज़ार तीन सौ या पाँच हज़ार सात सौ सड़सठ, हाँ पाँच हज़ार सात सौ सड़सठ बताते हैं। इतने वर्षों में उसकी जो लाइफ है वो हाफ हो जाती है। Carbon कन्वर्ट होकर नाइट्रोजन में कन्वर्ट हो जाता है, क्योंकि Carbon का फॉर्मेशन ही नाइट्रोजन का ट्रांसफॉर्मेशन है। तो वो Carbon जो है, जो उस, उसमें जान है, वो वो ट्रांसफॉर्म हो जाती है और जो सब्सटेंस है वो आधा रह जाता है। ऐसे ही अगर हम ये कहें कि लगभग ग्यारह हज़ार साल, ग्यारह हज़ार चार सौ वर्ष, चार सौ या पाँच सौ वर्ष, ग्यारह हज़ार चार सौ, साढ़े चार सौ वर्षों में कोई भी चीज़ जिसकी Carbon ट्वेल्व है, वो Carbon फोर्टीन है, वो एक बटे चार रह जाता है। तो वो वो चीज़ों की Carbon dating निकाली जा सकती है जो डिग्रेड हो रही है, उसकी लाइफ, हाफ लाइफ पीरियड निकाला जा सकता है कि भाई ये हाफ लाइफ है Carbon की, और ये हाफ लाइफ मतलब इत, इतने वर्षों में अधिया जाता है। आप समझ लीजिए, हर बार इसको डबल करते चले जाइए। जैसे मैंने कहा कि पाँच हज़ार सात सौ सड़सठ या पाँच हज़ार सात सौ तीस वर्षों में वो हाफ हो जाएगा, तो इसका दुगना कर लीजिए तो वन फोर्थ आ जाएगा। उसका दुगना पीरियड, उसका उसमें फिर इतना ही टाइम जोड़ देंगे पाँच हज़ार सात सौ, तो फिर फिर एक बटे आठ हो जाएगा। ऐसे करके वो डिग्रेड होता चला जाता है। उसकी जो ओरिजिनल Carbon है वो Carbon कन्वर्ट होकर ट्रांसफॉर्म होकर चला जाता है। अब सवाल एक और है, बात ये आती है कि फिर पत्थर में क्या होता है। पत्थर के लिए या रॉक्स के लिए ऐसा कहा जाता है कि इनमें Carbon dating टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल नहीं होता। Carbon dating टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल इसलिए नहीं होता क्योंकि जो रॉक्स हैं या जो जो पत्थर है या जो स्टोन है वो उसका फॉर्मेशन होता है, वो वो बनता रहता है। और स्टोन की जो हार्डिसिटी है, जो हार्डनेस है, वो दबाव से बनती है, एटमॉस्फेयर से बनती है। हमें ढूंढना क्या है, डिग्रेडेशन, कि वो जो चीज़ समाप्त हो रही है और पत्थर बन रहा है। इसलिए रॉक्स के ऊपर या जो जो एंशंट वो है स्टोन, इसके ऊपर Carbon dating नहीं हो सकती। लेकिन हाँ, कॉस्मिक रेज के माध्यम से या तमाम तरह की और साइंटिफिक जान मेथड्स हैं जिनके माध्यम से ये पता लगाया जा सकता है कि उसकी एज कितनी है और वो कितना पुराना हो चुका है। अब या तो ये स्वीकार करें शिवलिंग के मामले में कि वो मैनमेड है, अगर वो मैनमेड है तो तो उसका डिग्रेडेशन होगा। जैसे ईंट है, पत्थर है, जो ईंट वाले पत्थर बनाए जाते हैं वो डिग्रेड होते हैं क्योंकि उस उसको आदमी बनाता है, वो फॉर्मेशन एक बार हो गया, अब वो डिग्रेड ही होगा। लेकिन जो जो स्टोन है या जो रॉक्स हैं उसका फॉर्मेशन होता रहता है, वो बनती रहती है, वो अपना ट्रांसफॉर्मेशन करती रहती है, पत्थर की आयु बढ़ती रहती है। इसलिए यहाँ इस मामले में ये कहना बड़ा मुश्किल काम है।
लेकिन मैंने जैसे कहा कि और मेथड हैं, तो एएसआई को इसलिए दिया था कि वो उन मेथड का इस्तेमाल करते हुए उसकी आर्कियोलॉजिकल वैल्यू निकाले, उसकी आर्किटेक्चरल वैल्यू निकाले, उसके फॉर्मेशन का वो निकाले, या जो भी मेथड वो कॉस्मिक रेज उसमें भेजते हैं, या उसमें C rays, S rays, N rays, क्या क्या पता नहीं क्या क्या होता है जो पृथ्वी के अंदर भेजी जाती हैं, जो रॉक्स से टकरा कर आती हैं, तो वैसी रेजेस वहाँ अगल बगल, भगवान शिवलिंग पर तो नहीं किया जा सकता, लेकिन अगल बगल का जो पोर्शन उनके साथ बना होगा उस पोर्शन पर उस तरह की रेजेस डालकर पता किया जा सकता है। अब हिंदू समाज का कहना यह भी है कि ये स्वयंभू ज्योतिर्लिंग है, और स्वयंभू ज्योतिर्लिंग का मतलब है जमीन के अंदर कितना है ये पता नहीं है, और इसकी आयु कितनी है ये भी पता नहीं है। इसलिए इन विषयों पर गूढ़ता से साइंटिफिक सर्वे ही किया जा सकता है। और अब इस विषय पर जब ऑनरेबल कोर्ट ने ये कह दिया है Carbon dating नहीं हो सकती, तो पूरा का पूरा मामला एएसआई के पास चला जाता है। एएसआई उसमें अपने मेथड से पता करके अपनी रिपोर्ट लगाएगा और ये बताएगा कि ये क्या है। इसलिए ASI Survey स्वीकार करने के बावजूद इसमें उन्होंने मना कर दिया, और वो मना करना कोई ऐसा विशेष नहीं है, ये प्रोसेस है और इस प्रोसेस में जो कानून है, कानून के साथ, कानून के अनुसार और विज्ञान के अनुसार ही इस विषय को आगे बढ़ाया जाना चाहिए। मुस्लिम समाज तो लगातार इस बात की कोशिश कर रहा है कोई सर्वे नहीं होना चाहिए, कुछ नहीं होना चाहिए, हमारे पोजीशन है, हमारा पोजीशन रहना चाहिए, और इसमें यह भी पता नहीं लगना चाहिए कि वाकई में ये क्या है। क्यों पता करेंगे भाई? वो कहते हैं हमारा कब्जा है, आप क्यों पता करेंगे? तो ये बहुत सारे प्रश्न अब हैं जो समाज के सामने हैं और देश उसको डील करने के लिए तैयार है। ऑनरेबल कोर्ट के ऑर्डर हैं। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।